खबरे जो आपको सीधे जोड़ती हैं हमसे जिनका आपकी सिंदगी पर होता है सीधा असर खबरों की वही तस्वीर बिना मतले बिना जर्ड जजबा सच का लिए सच दिखाते हैं मैं हूँ आपके साथ जहारा और आप दीख रहे हैं हमन समचारत चले सवक्ति मुख्य खबर पर डालते हैं नजर मुझफर नगर उत्तर परदेश में काशिराम विचार यात्रा बड़ी धूम धाम से निकाली गई मानिनी भूतपूर मुख्य मंत्री सो श्री मायवती जी को पाची वी बार उत्तर परदेश की मुख्य मंत्री बनाने के लिए मुझफर नगर उत्तर परदेश में काशिराम विचार यात्रा बस बार का विजेरत निकाल कर मुझफर नगर उत्तर परदेश की विदान सबग हतोली की गाउं भैसी में राजकुमार जी की आवास पर श्री जैपरकाश जी पुर्व राष्टी उपाद्यक्ष भोजन समाच पार्टी की नेधतों में लोगों के बीच एक समझेश देते हुई बूत्पुर मुक्य मंत्यी सुषी मायवटी जी के बूत्पुर कारिकाल में की गए विकास कारिये और नीचों से अफकत कराया चीव के साथ आमान काजी की रिपोर्ट तो यह सब बाते हम सब समाजी बता रहे हैं तो यह कारकर हम लोका चल रहा है हम तो पहली बार चुके हैं सुनिक पुझापती जी के मादन से आज हम यह आपका जो है यह मुझफन है कि अपसम लोग आ रहे थे तो पहली बार हम इसी यात्रा को लेकर हम प्रिवेश हो रहे हैं तो इसके बार इस प्रिकार से गोमती हुए यह मिराप्य की तरफ चली जाए है उसमें अवारी मीटिंग हुई है मुस्लिम समाज में मीटिंग हुई है गुदर समाज में मीटिंग हुई है सभी समाज के लोगों में यह मीटिंग चल गई है तो बहुत अच्छा माहल है और सभी समाज के लोग अब की बार कह रहे है कि पांच वी बार बसपा सरकार आन बिल्कुल वह उनका ये कहना जैसे कि हमारे साथ में चात्री निता चौदी चंची उनिवस्टी के चात्री निता अनिति उस्पवाई गुजर जी है बहुत प्रोफेसर से हैं हमारे भगवान सिंव यादर जी है तो सभी जो लोग है वह उस बात को बताते हैं जैसे वह नहीं कि आप यह खेती के पैसे से अपना मकाब रालेते हो तो मकाम नहीं बनने जाना चाहते हैं तो फसल का बेड़तों हैं पर इस्तिर है और सब चीज नहीं कर दिया है तो यह इंडाउट वे में आपर सारा प्रासा आपिस लिकर गवर्वर्डम्ट आपके पास करें इतना सबसे पहले क्या पराथ मिखता होगे आपके मानना ब्राम जी का सबसे पहले कहना रहता है इन लोग सबसे पहले लेंड और मेंटन करेंगे क्योंकि पूरे प्रदेश में बैका महल व्याद था है सबसे पहली बात जो अदमी मेंटली यूप से जो प्रैसर में रहेगा गुलाम रहेगा या बड़ में रहेगा वह कभी भी अच्छा जीवन नहीं जी सकता है तो सबसे पहले उसके लिए माने बांजी ने कहा है कि हम लोग जो काम हमने सरकारी पहले किये थे हम वह भी करेंगे और जो जन्ता उम्मीद करती है जैसे हमें रोजगार दिये तो रोजगार हम अभी देंगे सबसे प्रकार से माने बांजी कहते है कि यह तम्हें डाटा फ्री देते हैं अटा फ्री देता है लेकिन आपको जो है ऑगी ना आपको रोजगार देंगी तो आपके घर के अंदर साथ वारी पर पृति मेने की तरक आएगी तो आप उतने लेटा पर खुण खूण लेना त तो पहली ऐसी नोटा होगी हो माने बेंजी जुन्हों ने अब तक के मुक्य मंत्री के साशन कहल में सबसे जबार होजगा दिया और एजुकेशन के उपर सबसे जबार पैसा कर्च किया